अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to my channel. मैं हूं निशाद और आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूं anti aging Glow Toner. आप घर पे anti aging Glow Toner कैसे बना सकते हैं और आज मैं आपको ये टोनर जिन इंग्रेडिएंट के साथ में बनाना सिखाने वाली हूँ वो इंग्रेडिएंट भी हमारे लिए कितने बेनिफिशियल है वो भी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो फर्स्ट जो हमारा इंग्रेडिएंट है वो है पोमोग्रेनेट। तो पोमोग्रेनेट जो है वो उसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती है। वो हमारे स्किन पे जो भी aging spot और wrinkles जिसको डिक्रीज़ करने में हमारी ये हेल्प करता है, जैसे कि स्लो डाउन करने में हमारी हेल्प करता है और हमारे स्किन को नेचुरली प्रोटेक्ट करता है फ्रॉम यूवी रेज। और ये हमारे स्किन को क्लियरिफा क्लियर रखता है, रिफ्रेश रखता है, स्किन को सॉफ्ट एंड सफल रखने में हमारी हेल्प करता है। हमारे स्किन के जो भी इम्प्योरिटीज़ है उन्हें रिमूव करने में हमारी हेल्प करता है। जो भी aging sign है उनको रिड्यूस करने में हमारी हेल्प करता है। और बेस्ट पार्ट इसका ये है कि हमारे स्किन को स्किन पे ये glow देने में हमारी बहुत हेल्प करता है। और ये हमारे स्किन के लिए स्पेशली जो ड्राई स्किन है उन्हें हाइड्रेट रखने में हमारी हेल्प करता है और हमारे स्किन के ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करने में हमारी हेल्प करता है। तो सेकंड इंग्रेडिएंट पे जो इसमें ऐड कर रही हूँ वो green tea. तो green tea इसमें भी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ रहती है। तो पोमोग्रेनेट और अगर green tea के साथ में हम ये टोनर बनाते हैं तो इसे के हमें एक्स्ट्रा बेनिफिट्स भी हमारे टोनर में ऐड होंगे, जैसे कि ये हमारे स्किन को एक्ने से फाइट करने में हमारी हेल्प करता है, एक्ने को ट्रीट करता है और ये हमारे स्किन को हाइड्रेट रखता है, मॉइस्चराइज रखने में हमारी हेल्प करता है, पोर्स को रिड्यूस करने में हमारी हेल्प करता है और जो aging sign है उसको स्लो डाउन में करने में हेल्प करता है। और जो eyes wrinkles होती है, जैसे कि आप देख रहे हैं, इन eyes wrinkles को रिड्यूस करने में हमारी भी बहुत हेल्प करता है। और हमारे स्किन पे जो aging sign आने स्टार्ट होते हैं उन्हें स्लो डाउन करने में भी हमारी हेल्प करता है, स्किन को लाइटन करने में हमारी हेल्प करता है, स्किन को हाइड्रेट रखता है, मॉइस्चराइज रखने में भी हमारी बहुत हेल्प करता है। तो नेक्स्ट मैं इसमें almond oil के ड्रॉप्स ऐड कर रही हूँ। almond oil जैसे कि आप सबको पता होगा इसमें विटामिन ई होने की वजह से ये हमारे स्किन और हेयर के लिए कितना बेनिफिशियल है। ये हमारे स्किन को मॉइस्चराइज रखने में हेल्प करेगा, स्किन को लाइटन करने में भी हमारी हेल्प करेगा और ब्लड सर्कुलेशन को भी इम्प्रूव करेगा। और फिर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ Rose water. तो Rose water जो है हमारे Skin का पीएच बैलेंस मेंटेन करने में हमारी हेल्प करता है और इवन ये ऑल Skin टाइप है, ये एवरी Skin टाइप के जो लोग हैं उनको सूट होता है। और ये हमारे Skin, जो भी हमारे Skin के इन्फेक्शन होते हैं जैसे कि रेडनेस हो गया, इरिटेशन या ईचिंग Skin पे होती है, उन्हें रिमूव करने में, दूर करने में हमारी हेल्प करता है। तो Rose water भी हमारे जो इस टोनर का इम्पॉर्टेंट पार्ट है। तो अभी आपने देखा है कि जिन इंग्रेडिएंट के साथ में हम ये टोनर बना रहे हैं वो इंग्रेडिएंट के हमारे लिए कितने बेनिफिट्स है और इससे अगर हम हमारा टोनर बनाते हैं तो हमारे Skin को कितना बेनिफिट ये देगा, हमारे Skin को glow देगा, हमारे एजिंग प्रोसेस को हमारे स्लो डाउन करेगा और जो यूवी रेस से हमारे हेल्प करेगा और जो भी हमारे green tea जो ऐड कर रहे हैं उससे हमारे जो एक्ने है, acne marks रिड्यूस करने में हेल्प करेगा, एक्ने से ट्रीट करने में हमारी हेल्प करेगा। ऐसे बहुत से बेनिफिट हमें मिलेंगे। तो अभी मैं ये प्रोसेस बना बनाने के लिए आपको यहाँ पे दिख रहा है कि मैंने जो पोमोग्रेनेट का जूस मैंने यहाँ पे निकाला है, जो भी सीड्स है, सीड्स को आपको ग्राइंडर में रखना है, डाल के उसका ग्राइंड करके आपको जूस निकालना है और स्ट्रेनर से आप प्योर जूस लिक्विड आप इससे निकाल सकते हो। तो करीबन वन बाउल मैंने लिया था, तो इसका जूस मैंने यहाँ पे निकाला है। और फिर मैंने जो green tea का एक, आपके घर पे कोई लिप्टन green tea बैग होगा उसे आप मिनिमम जितना हाफ मिनिमम टू टेबल स्पून मैंने इतना इसमें वाटर ऐड किया है और फिर मैंने उसमें green tea बैग ऐड किया है और फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स में ये जो हमारा लिक्विड हमें यहाँ पे मिल जाएगा। मैंने एक्स्ट्रा वाटर इसमें नहीं ऐड किया है। और ये जो हमारा Rose water है ये है वन टेबल स्पून Rose water है राउंड। तो आप और इसमें जो हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो है वो है almond oil. तो almond oil आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो, अराउंड टू थ्री ड्रॉप्स ऐड सकते हो। तो देखिए यहाँ पे मैंने जो green tea बैग रिमूव करके जो हमारा green tea निकला है लिक्विड वो मैंने लिया है और ये फिर मैंने इसमें ऐड किया है। और then मैं इसमें ऐड करूँगी जो हमारा Rose water है वो मैं इसमें ऐड करूँगी। तो जो oily Skin है और sensitive Skin हो गई तो उनको Rose water सूट होता है, तो आपके लिए ये बेस्ट है। और अगर आपकी oily Skin है तो आप यहाँ पे almond oil अवॉइड कीजिए। जिनकी ड्राई Skin है उनके लिए मैंने almond oil यहाँ पे लिया है, मिनिमम फोर फाइव ड्रॉप्स है। तो अगर आपकी oily और sensitive Skin है तो आप यहाँ पे almond oil ड्रॉ अवॉइड कीजिए। तो देखिए अभी हम इसे अच्छे से मिक्स करते हैं और ये हमारा जो ग्लो टोनर है वो बन के रेडी हुआ है। और आप इसको एक स्प्रे बॉटल लीजिए और इसमें आप इसे पोर करके अपने फ्रिज में 15 डेज़ के लिए आप इसे रख सकते हो। और आप डे नाइट या आफ्टरनून दिन में कितने बार भी टू थ्री टाइम्स आप इसे यूज़ कर सकते हो। और लगाने के बाद में आप जब ये टोनर अपने फेस पे स्प्रे करोगे तो उसके बाद में उसे अपवर्ड डायरेक्शन में एक फाइव मिनट्स जब तक ये वाटर आपके स्किन में एब्जॉर्ब नहीं होता तब तक आप अपवर्ड डायरेक्शन में इसका मसाज कीजिए। और इसका आपको आफ्टर यूजिंग जो आपके स्किन पे ग्लो आएगा आपको वो ज़रूर अच्छा लगेगा, इसका इफ़ेक्टिव रिज़ल्ट आपको ज़रूर दिख के आएगा। तो यहाँ पे हमारा ये टोनर बन के रेडी हुआ है। आप इसे घर पे ट्राई कीजिए, ये बहुत इफ़ेक्टिव टोनर है और इसका आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। और ये आप 15 डेज़ तक आप बना के फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हो। और अपने फेस पे जब आपको अप्लाई करना है तो अपने सिंपली स्प्रे बॉटल से स्प्रे कीजिए और अपने फेस पे टैपली या फिर अपवर्ड डायरेक्शन में इसे स्किन में एब्जॉर्ब करने की कोशिश कीजिए और ये आपके स्किन पे बहुत अच्छा इफ़ेक्ट देगा, स्किन पे ग्लो लाएगा, एजिंग साइन को भी रिड्यूस करने में हेल्प करेगा। तो ये था मेरा आज का वीडियो और ये वीडियो आपको कैसे लगा और ये जो मैंने आपको टोनर बताया as anti aging glow toner आपको कैसे लगा वो मुझे कमेंट बॉक्स में नोट करके बताइए। और आप इसे घर पे ट्राई कीजिए और इसका जो इफ़ेक्टिव रिज़ल्ट है वो भी मेरे साथ शेयर कीजिए। और आपको अगर ये अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय, अल्लाह हाफिज़।